हेलो फेंट्स वेलकम बैक टू माई चैनल फेंट्स क्या आप जानते हैं कि ओनियन के अंदर इतने गुन पाया जाते हैं इतने पोश्रक तत्व पाया जाते हैं जो आपके बालों की हेर को तेजी से बढ़ा देता है जब आप इसे अपनी बालों की चड़ो में लगाएंगे तो ये बालों की चड़ों की स्कैल्प को तेजी से बढ़ा देगा यानि कि आपके बलड सर्कुलेशन को तेजी से बढ़ा देता है और आपके बालों की चड़ों की चड़ों को तेजी से अपना कार्य शुरू कर देती हैं जिससे आपके बाल तेजी से बढ़ने लग जात और इसके यूज़ करते हैं रहने से आपके बाल चार नहीं दस गुना तेजी से बढ़ने भी शुरू हो जाते हैं गईस अगर आपके बाल कम है या गंज़े पन की समस्या है तो इसका शरूर यूज़ कीजे बालों की सभी start till गल जट से खत्म करने का यह एक रामबानम्वान हो जाएंक इसके यूज़ से आपके सफेर बाल काले हो जाएंगे गंजेपन की समझ से आपकी दूर हो जाएगी आपके सर पे इतनी जादा बाल घने हो जाएगे इतनी ज्यादा मातरा में हो जाएंगे कि आपने कभी सोचा भी नहीं होगा तो चलिए शुरू करते हैं और बाजू के बड़ आइकन को भी ओन कीजिए ताकि आपको मेरे नए वीडियो की नोटिफिकेशन इसी तरह से मिलते रहें देके इस तरह से आपको ओनियन का चिलका उतार लेना होगा अब आपको इसे कचू कर लेना होगा अब आपको ओना होगा कि फ्रेंड्स आपके पास इतनी मात्रा में ओनियन का रस बनकर तयार हो जाएगा एक ओनियन में इतना रस होता है कि आपके पूरे बालों में असानी से लग जाएगा अगर आप गल्स है तो इसे असानी से अपने बालों में लगा सकते हैं और ये आपके पूरे बालों में बहुती इसली लग जाएगा अब आपको इसमें एड करना ह इस तरह से आप नीबू को कट कीजिए और इसके आधिय रस को इसमें एड़ कर दीजिए लैमन के अंदर भी ऐसे तत्व पाई जाते हैं जो बालो की जड़ों उसको क्लीन कर देता है यानि की धूर पलूशन गंदगी भरी होती है बालो की जड़ों में उसे क्लीन कर देता है जिससे हमारे बाल तेजी से उगने लग जाते है नई बाल लाने में कवी हेल्फ करता है बालो में डैंड्रफ की समस्या, केड़े लगने की समस्या बालो का बेजानपन, रूख़पन उसे भी दूर कर देता है इसके बाद आपको इसमें एड़ करने होंगे दो चममच coconut oil, coconut oil भी हमारे बालों की जड़ों में पोर्चिल की कमी को दूर करता है, बालों को सीलकी साइन बनाता है, बालों को मजबूती रेता है और उन्हें तेवी से घणा बनाने का भी कार्य करता है, देखे फ्रेंट्स हमारा ये पेश्ट बनकर तयार हो चुका है, अब आपको इसे अपने बालों की जड़ों में लगाना है दोन उंगलियों में लीचे और बालों की जड़ों में इस तरह से आपको मसाज करनी है इस मसाज को आपको अपने बालों में 15 मिनट तक मसाज देनी होगी और इस पेश्ट को आप अपने बालों में 2 घंटे के लिए लग बूती भी देगा तो गाइस अगर आप भी बालों की जड़ों को लंबा घना काला मजबूत बनाना चाहते हैं तो इसका जरूर यूज कीजेगा तो गाइस यह था आज का मेरा वीडियो आज के वीडियो में इतना है वीडियो को लाइक कीजिए शेयर कीजिए और कमेंट्स क ज़रे भी बताएए और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है या चैनल पर नहीं है तो गाइस प्लीज प्लीज चैनल पो भी चलदी से जरूर सब्सक्राइब कर लीची मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तक तक के लिए बाई बाई दोस्तों